इस्राइल पर अगले 48 घंटे में मिसाइल अटैक हो सकता है यमन के हूती विद्रोहियों ने रविवार की सुबह इसका टेस्ट किया जिसके बाद कहा जा रहा है अगला एक हफता इस्राइल के लिए बहुत मुश्किल भरा होने वाला है दरसल टेस्ट के दौरान यमन के हूती विद्रोहियों को ये पता चल गया कि इस्रेल का मिसाइल डिफेंस सिस्टम उनकी मिसाइल को ट्रैक कर पाने में फेल रहा है मिसाइल लॉंच होती है और बढ़ जाती है इस्राइल की तरफ और फिर इस्राइल से आए वीडियो देखिए इन तस्वीरों में इस्राइल का खौफ है इस्राइल डरा हुआ है ये साइरन की आवाज नहीं लग रहा है कि इस्राइल में जैसे कोई चिलना रहा हो बचाओ बचाओ तोकि इस्राइल पर हुआ है एक ऐसा हमला जिसने इस्राइल की तमाम सुरक्षा की गारंटी को फेल्ड सावित कर दिया है इस्राइल की फॉलादी दिवार में क्रैक आ चुके हैं इस्राइल की मिसाइल रोकने वाली ताकत पूरी तरह डह चुकी है और इस वक्त सबसे ज्यादा टेंशन मेंगर कोई है तो वो है इस्राइल की प्रधान मंत्री बेनियमिन नितन्याहू क्योंकि यमन से हुए हमले पर इस्राइल का मिसाइल डिफेंस 100% फेल हो गया इस्राइल को बचाने वाला अमेरिका इस हमले को नहीं रोक पाया इससे पहले इस्राइल की तरफ जाने वाले ड्रोन और मिसाइलों को गराने वाले तीन अरब देश सौधी अरब, जॉडन और मिस्र भी पूरी तरहां फेल हो गये इस्राइल पर यमन की तरफ से हुए मिसाइल हमले के बाद की तस्वीरे देखिए रविवार तड़के साड़े छे बजे इसराइल में साइरन बजने लगे और फिर सड़कों और हाईवे पर ये हाल देखा गया लोग बचने के लिए ऐसे छुप रहे थे तेलवीव से लेकर मोदीन शहर ये 40 किलोमीटर का दाइरा ऐसा था जहां इसराइल के मिसाइल डिफेंस सिस्टम ने इंपक्ट पॉइंट का अंदाजा लगाया इंपक्ट पॉइंट यानि वो जगा जहां मिसाइल गिरने की संभाव ना थी और फिर मिसाइल गिरी कफार डैनियल में ये जगा इसराइल के बैन गुरियन इंटरनाशनल एरपोर्ट से दस क्लूमेटर दूर है यमन के हूती विद्रोहियों का दावा है कि मिसाइल ने दो हजार चालिस क्लूमेटर का सपर ग्यारा मिनट 30 सेकंड में पूरा किया ये एक हाइपरसॉनिक बलिस्टिक मिसाइल थी यानि इसकी रफ्तार थी एक सेकंड में 3 किलूमेटर यमन से लॉन्च होने के बाद ये ऐसी ट्रजिक्ट्री में इसराइल की तरफ पढ़ी तो लाल सागर के उपर से जाकर अपने टार्गेट तक पहुँची साओी अरब और मिसर भी देकते रहे गए और आखर में जॉर्डन केलावा इसराइल भी इस मिसाइल कुरोगने में नाकाम सावित हुआ अन्हों बमार्गा रब जी रतित मुल्चीर अरशे शे लिरान शे खोतर लाश्मदतेनो अबुकर अखुतिम शिगरो तील करका करका मताइमान लेशित्खेनो हैं क्वारियूद्स रखिम लदाएट शे अन्हों गुवीम मेखीर कवड अलकॉल निसयों लिवगोवाबन मी शेजगू कले तिसकोरेग बाद्न जे मुजमन लवकर बनमान खुदेदा इसराइल हम मिसाइल के टुकडे तलाच रहा है लेकिन जो होना था वो हो चुका है वही मिसाइल जिसे वो ट्राक तो कर पाया लेकिन मार नहीं पाया ये इसराइल के लिए बड़ी शर्मिंदगी वाली बात है यमन की मिसाइल के कुछ टुकडे रेलवे स्टेशन के एसकिलेटर पर भी मिले थे तब यहाँ कोई नहीं था इसलिए घायल कोई नहीं हुआ लेकिन होता तो क्या होता इसलिए कहा जा रहा है कि इसराइल को अब अपने एर डिफेंस की मरमत करने की जरूरत है क्योंकि वो यमन के हमले में पूरी तरह एक्सपोज हो गया है रिपोर्ट है कि इसराइल ने यमन की बलिस्टिक मिसाइल को रोकने के लिए 20 एर डिफेंस मिसाइल दागी आसमान में धुए की ये सफैद लकीरे इस्राइल की नाकामी साबित कर रही है इस्राइल के security expert Yossi Malman ने कहा है कि यमन की missile ने इस्राइल के पूरे air defense को भेद डाला इस हमले में इस्राइल का arrow missile defense system fail हो गया इस हमले में इस्राइल का डेविट स्लिंग system fail हो गया इस हमले में इसराइल का वर्ल्ड फेमस आईरन डूम भी फेल्ड थाबित हुआ है इसराइल ने जिस दिवार को अपनी सबसे बड़ी ताकत बनाया जो दिवार उसने अपने आस्मान के चारों तरफ तयार की थी उसे यमन की एक मिसाइल ने चकना चूर कर दिया है यमन का दावा है कि उसने ऐसी जगा को टार्गेट बनाया जिसकी वज़ा से ये करीब 25 लाक इसराइली लोगों को शेल्टर में फॉरण भागने की जरूरत पड़ी इसे कैई मिसाइल हैं जिनने यमन के हूती विद्रोही अपनी परेड में दिखाते रहे है इन सभी पर इरान की छाप लगी हुई है इस बात से तो इरान भी इंकार नहीं करता चाहे वो बलिस्टिक मिसाइल हो ग्रोस मिसाइल हो या फिर ट्रोन हूती विद्रोहीयों के पास बहुत से ऐसे हत्यार है जो से इरान के जरीए ही मिले है यमन के हूती विद्रोहियों को एरान का समर्थन इसराइल का दूसरा बड़ा खौफ है इसराइल का डर इस हमले से और ज्यादा बढ़ गया है इन हत्यारों के साथ यमन के हूती विद्रोहियों की सबसे बड़ी डिमैंड है कि वो इसराइल गाजा पर बंबारी बंद करें जब तक ऐसा नहीं होगा वो इसराइल पर हमले करते रहेगा पश्चिमेशिया की रिपोर्ट्स बताती हैं कि 7 अक्तुबर 2023 के बाद से यमन के उपूती अब तक इसराइल के 80 जहाजों को टार्गेट कर चुके है यमन के हमले ने युद्द के दायरे को दस गुना बढ़ा दिया है पश्चिमेशिया से अमेरिका की जमीन तक इस हमले की धमक सुनाई दे रही है सबसे बड़े खत्रे की घंटी अब सैयुक्त राष्ट में भी लगातार बज रही है to Gaza as the war continues to inflict unspeakable suffering on hundreds of thousands and has extended its destabilizing effects across the broader region these destabilizing effects, Mr. President have also affected Yemen negatively Answer Allah has continued attacks on vessels in the Red Sea threatening regional stability and international maritime security इस्राइल की प्रधान मंत्री बेनियमीन नेतन्याहू की बेचैनी बहुत ज्यादा बढ़ गई है इस्राइल में यमन की तरफ से हमलों के बीच नेतन्याहू को अब अपने तेल के कुवों की चिंता सता रही है क्योंकि यहाँ पर हमला रोकना असान नहीं होगा दर है कि यमन के हूती अब इस्राइल के तेल के कुवों और गैस फील्ड पर हमले की तयारी कर रहे है बूम अद्य सागर में इस्राइल के कैई तेल और गैस के बंडार है और यहाँ उसके ओल रिक्स पर ड्रोन अटैक किया जा सकता है यही यमन की ड्रोन फोर्स का नया टारगेट बन सकते है इन पर हमलों को रोक पाना इस्राइल के लिए आसान नहीं होगा ओल रिक्स पर हमले का मतलब है कि इस्राइल के एनर्जी इंडिस्ट्री की तबाही भूम अद्यसागर में इस्राइल की तमार, लेवियतन और करीज गैस फील्ड है यहाँ इस्राइल हर साल 21 अरप क्यूबिक मीटर गैस का उत्पादन करता है इस गैस फील्ड से मिस्र और जॉर्डन को भी गैस की सप्लाई की जाती है 19 जॉलाई को जब तलवीव में आधी रात 3 बजे हमला हुआ था तब धमाका बहुत बड़ा था किसी को समझ नहीं आया कि आखिर हुआ क्या सड़कों पर लोग बदहवास हालत में नज़र आए इस हमले में एक व्यक्ति की मौत हुई थी जबकि 10 लोग जखमी हुए थे तलवीव में अफरा तफरी मच गई ड्रोन से हुए इस धमाके ने इसराईल को बुरी तरह हिला कर रख दिया लोग सड़कों पर निकलाए सारन बजने लगे आखर इसराईल की राजधानी में दुश्मन का याफा नाम का ड्रोन कैसे घुज गया कैसे इसराईल का सबसे मजबूत किला आग के शोलों से चकना चूर हो गया याफा ड्रोन के बारे में कहा जा रहा है कि ये इरान से मिले ड्रोन की नकल है इसका असली नाम समद 3 है इस ड्रोन के रेंज 2000 किलोमीटर है अब इस ड्रोन का रूप देखिए जिसने इसराइल को चौका दिया ये ड्रोन लाल सागर के उपर से होते हुए स्विज नहर के उपर से गुज़रा और फिर तेलवीव में इस ड्रोन ने अपने टार्गेट पर बड़ा धमाका किया 2000 किलोमीटर की रेंज वाले ड्रोन का मतलब है कि यमन के हूती विद्रोही इसराइल को आसानी से निशाना बना सकते हैं चाहे वो उसके शेहरी इलाके हो चाहे वो इसके ऑॉयल रिग्स हो या फिर इसराइल के बंदरगा इसराइल पर हमास के हमले के 11 महीने पूरे हो चुके हैं घाजा पर इसराइल के आपरेशन के भी 11 महीने पूरे हो गए है 11 महीनों की तबाही का दोर ऐसा चला है कि युद का एपिसेंटर अब घाजा से निकल कर इसराइल और लबनान बॉर्डर के साथ-साथ-यमन और लाल सागर में पहुंच किया है नेतनियाहू वोती विद्रोहियों को जिस हुदेदा पोर्ट पर हमले की याद दिला रहे हैं उसकी तसफीरे देख लीजिए 20 जॉलाई को यही वो हमला था जब इसराइल के फाइटर जेट्स ने यमन के तेल डीपो पर बम गिराए थे और फिर लगा कि जैसे पूरा हुदेदा बंदर का जनने लगा यमन को भी पता लग गया है कि हुदी विद्रोहियों के हमले के बाद जस तरह से इसराइल ने अटाक किया है उस से युद घजा के खंडरों से निकल कर अब उसकी जमीन पर पहुँच गया है इस में कोई शक नहीं है कि यमन का गुस्सा साथवे आस्मान पर है और यमन की पबलिक इस गुस्से का इजहार भी कर रही है घजा को लेकर फैले आकरोश में अब यमन सीधा इसराइल के खलाब युद शुरू कर चुका है इस से पहले हूती विद्रोयों ने इसराइल पर ड्रोन और क्रूज मिसाइल से कैई हमले किये लेकिन 15 सितंबर का हमला ज्यादा खतरनाक है इसमें यमन की बलिस्टिक मिसाइल ने इसराइल के एर डिफेंस को चीट डाला है और अब इसराइल महसूस कर रहा है कि उसकी सबसे बड़ी ताकत खत्म होती जा रही है इसराइल की एर और मिसाइल डिफेंस नेटवर्क नाकाम सावित हो रहे है खत्रा अब इसराइल के तेल के कूप पर मंडराने लगा है